हेलो एवरीवन, आज हम जो इंडस्ट्रियल लॉ का केस डिस्कस करेंगे ये सेक्शन 33 एंड 33 क्लॉज ए पर बेस्ड है। तो सेक्शन 33 जो क्या बात करता है वो ये कहता है कि अगर कोई भी डिस्प्यूट पेंडिंग है कोर्ट में तो यहाँ पे उस टाइम पीरियड में जो कंपनी है या जो मैनेजमेंट है वो वर्कर्स और एम्प्लॉयज़ को यहाँ पे डिसमिस नहीं कर सकता, उनको जो है वो नौकरी से नहीं निकाल सकता। इसके साथ ही सेक्शन 33 क्लॉज ए यहाँ पे इसका थोड़ा सा आ, मतलब क्या है कि वो एम्प्लॉयज़ के फेवर में है, अगर उन्हें उस टाइम पीरियड में निकाला जाता है तो जो एम्प्लॉयज़ होते हैं उन्हें क्या देना होगा, अलाउंसेस देना होगा और इसके साथ ही उन्हें कुछ रेमेडी भी प्रोवाइड करता है। रेमेडी जैसे कि अगर कोई भी कंपनी जो है वो आ, अगर डिस्प्यूट पेंडिंग है तो उस टाइम पीरियड में किसी भी वर्कर को निकालती है तो वो वर्कर जिस कोर्ट में सूट पेंडिंग है वहाँ पर उसके रिगार्डिंग जो है वो अपील कर सकता है, एप्लीकेशन लगा सकता है। अब इसके साथ ही यहाँ पे अब हम इस केस को देखते हैं। इस केस में जो इस केस के फैक्ट क्या होते हैं, मैनेजमेंट कुछ करता है, मैनेजमेंट यहाँ पे अपने अराउंड 22 वर्कमैन्स को क्या करता है वो निकाल देता है जब मैटर जो है डिस्प्यूट पेंडिंग होता है। और डिस्प्यूट राइज कैसे होता है, डिस्प्यूट यहाँ पे राइज होता है उनके मिसकंडक्ट से, और जैसे ही वो गिल्टी डिसिप्लिनरी इंक्वायरी होती है, गिल्टी पाए जाते हैं, गिल्टी पाए जाने के बाद जो कंपनी होती है वो एप्लीकेशन फाइल करती है कि जो उनका डिसमिसल ऑर्डर है उसको अप्रूव कर दिया जाए। अप्रूवल से पहले जो एप्लीकेशन होती है वो पेंडिंग होती है और उसी पेंडिंग टाइम पीरियड में जो कंपनी होती है उनको सस्पेंड कर देती है और कोई भी अलाउंसेस नहीं देती, बिना किसी अलाउंसेस के उनको डिसमिस कर देती है। अब इसके बाद यहाँ पे जो मेजर इशू हमारे सामने आते हैं वो यही इशू सामने आते हैं कि जो सस्पेंशन अलाउंसेस है क्या वो सस्पेंडेड वर्कर्स को देना चाहिए, कौन से टाइम पीरियड में, during the pendency of permission, जब इसके रिगार्डिंग उनकी परमिशन मांगी गई है कि हम उनको डिसमिस कर रहे हैं। दूसरा इशू इनका ये सामने आता है कि क्या इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल, यहाँ पे आईटी इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल है, कॉम्पिटेंट है इंटरिम रिलीफ ग्रांट करने के लिए सस्पेंडेड वर्कमैन को। तो यहाँ पे इन सेक्शन से रिलेटेड जो डीयू का केस मैट है इसमें थ्री केसेस हैं, तीनों ही केसेस इंपॉर्टेंट हैं और तीनों ही केसेस कहीं ना कहीं एक दूसरे पे डिपेंड हैं। तो ये तीनों ही केसेस हमें लिखने चाहिए एग्जाम में। तो ये क्या करता है, अब इसका डिसीजन यहाँ पे कोर्ट कहता है कि जब भी यहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट होता है, कॉन्ट्रैक्ट क्या है कि एम्प्लॉयर, जो एम्प्लॉयर है और एम्प्लॉय के बीच में एक कॉन्ट्रैक्ट की तरह होता है, एक रिलेशनशिप चलती है और उस रिलेशनशिप के साथ यहाँ पे जो अगर एम्प्लॉयर क्या कर रहा है, प्रॉपर इंक्वायरी हेल्ड कर रहा है और कंक्लूजन ये निकल रहा है कि जो डिसमिसल है वो प्रॉपर सही है और उनको डिसमिस बिल्कुल रीजनेबल ग्राउंड पे किया जा रहा है, तो उनको सस्पेंड करने के बाद यहाँ पे कोई भी सस्पेंशन देने की ज़रूरत नहीं है। ये एक बहुत ही रीजनेबल सी चीज़ है कि अगर आप काम नहीं कर रहे हो तो आपको कोई भी यहाँ पे जो है वो नहीं मिलेगा, अलाउंसेस नहीं मिलेगा। अगर नो, तो इसमें एक बेसिकली ये फॉर्मूला होता है no work no wages. But यहाँ पे इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल ये भी कहती है, सेकेंड इशू के रिगार्डिंग इंडस्ट्रियल ट्रिब्यूनल जो है वो इंटरिम रिलीफ ग्रांट कर सकती है सस्पेंडेड एम्प्लॉयज़ को, क्योंकि यहाँ पे ट्रिब्यूनल के पास ये पावर है कि वो मास्टर और सर्वेंट के जो रिलेशनशिप है इससे बियॉन्ड जाए। तो इसके रिगार्डिंग यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट भी है एक सबसिस्टेंस अलाउंसेस के बारे में, जिसका डिस्कशन हम नेक्स्ट आने वाले दो केसेस में करेंगे जो इसी पर बेस्ड है, तो आप उन्हें भी ज़रूर देखिएगा। तो इस केस में इतना ही, थैंक यू।